Hunting coder blog almost over है, सारे के सारे काम हो चुके हैं एक्सेप्ट रिस्पॉन्सिवनेस। हमारे वेबसाइट या हमारा ब्लॉग अभी तक रिस्पॉन्सिव नहीं है और यही काम हम लोग करने जा रहे हैं। अपने इस ब्लॉग को रिस्पॉन्सिव बनाएंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, मीडिया क्वेरीज लिखेंगे, सी एस एस मॉड्यूल के अंदर मीडिया क्वेरी किस तरह से इस्तेमाल करनी है ये देखेंगे और अपनी वेबसाइट को एक यूनिक लुक देंगे। रिस्पॉन्सिवनेस आज की तारीख में आप लोगों के लिए मस्ट है, आपको किसी भी हाल में अपनी वेबसाइट को रिस्पॉन्सिव रखना ही रखना है, इसके बिना काम नहीं चलता है आज की डेट में। पहले अगर आप लोग वेबसाइट डिलीवर करते हो तो आप लोग अगर रिस्पॉन्सिवनेस फीचर देते हैं तो वो एक एड ऑन होता है, वो आप देते हैं तो फिर वो एक एहसान होता है, आप कुछ इस तरह से कह लो। लेकिन आज की तारीख में अगर आप वेबसाइट डिलीवर कर रहे हो तो रिस्पॉन्सिवनेस इज़ अ मस्ट। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और देखते हैं कि रिस्पॉन्सिवनेस किस तरह से इस Hunting Coder ब्लॉग को दे सकते हैं। अपने ब्लॉग को अब हम लोग रिस्पॉन्सिव बनाएंगे। अगर मैं आप लोगों को खोल कर दिखाऊं अपने, आ, अपने ब्लॉग का जो अभी कंडीशन है वो कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो आप लोग देखो यहाँ पर अबाउट पेज ऐसा है, ब्लॉग पेज ऐसा है, सब कुछ सही है। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इसको देखेंगे कि क्या ये सारे के सारे पेजेस जो कि हमने यूज़ किए हुए हैं क्या ये रिस्पॉन्सिव भी हैं, क्या ये फ़ोन में अच्छे से खुलेंगे। अगर मैं इसको फ़ोन में खोलूँ तो जैसे नैव बार की अगर मैं बात करूँ तो मैं चाहूँगा कि स्पेसिंग थोड़ी सी कम हो जाए, ठीक है। तो नैव बार की अगर मैं बात करूँ तो स्पेसिंग को कम करना चाहूँगा, ठीक है। तो मैं राइट क्लिक करके अगर इंस्पेक्ट करूँ और यहाँ पर मैं आप लोगों को होम अंडरस्कोर मेन नैव की बात करूँ तो मैं चाहूँगा कि जब हम फ़ोन में हों, ठीक है, यानी कि हम हो width less than equal to six hundred में, ठीक है, तो मीडिया क्वेरी में एक लगाऊंगा, ठीक है। मीडिया क्वेरी का सिंटेक्स मैं कॉपी कर लूँगा, ठीक है, कहीं से भी, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आऊँगा और ब्लॉग डेटा नहीं, home dot module dot C S S के अंदर एक मीडिया क्वेरी लगाऊंगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा कि यार देखो जो मेन नेव है, जो मेन नेव है, मेन नेव, मेन नेव कहाँ गए तुम, मेन नेव, मेन नेव का जो यू एल है, जो ज़ीरो ट्वेंटी फोर मैंने कर रखी है, यहाँ पर ज़ीरो ट्वेंटी फोर कर रखी है मेन नेव के यू एल में, ज़ीरो ट्वेंटी फोर कर रखी है। मार्जिन टॉप मैंने दे रखी है, जस्टिफाई कंटेंट कर रखा है, और शायद मैंने एल आई के अंदर भी कुछ ना कुछ दे रखा है, ये ज़ीरो ट्वेंटी फोर कर रखी है, ठीक है। तो मैं इसको कम करना चाहूँगा और इसको ज़ीरो सिक्स करना चाहूँगा, ठीक है, इसको ज़ीरो सिक्स करना चाहूँगा, बस ज़ीरो सिक्स, ठीक है। तो अगर मैं कुछ ऐसा करूँगा तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ठीक है। ज़ीरो सिक्स करूँगा, ज़ीरो इलेवन कर दूँगा, ज़ीरो सिक्स करूँ, ज़ीरो सिक्स कर दूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो ज़ीरो ट्वेंटी फोर किया हुआ है उसको मैं ज़ीरो सिक्स कर दूँगा, ठीक है। कहाँ पर, मेन नैव में, तो मेन नैव का यू एल, ठीक है। तो मैं इसको सेव करूँगा और मैक्स विड्थ सिक्स हंड्रेड मैंने की है। और अब आप लोग को अगर दिखाऊं तो ये देखो, ये कुछ इस तरह से मीडिया क्वेरी हिट नहीं हो रही है। ओके, तो मैंने ज़ीरो ट्वेंटी फोर किया है, मुझे ज़ीरो सिक्स करना है इसको, अब हो जाएगी, ठीक है। देखो तो मैं इसको अगर ऐसे करूँ तो ये ऐसे हो गया, फिर मैं इसको ऐसे करूँ तो ये ऐसे हो गया, ठीक है। तो अगर मैं इसको देखूँ आईफोन में, आईफोन 12 प्रो, तो ये ऐसा दिख रहा है, बढ़िया, ठीक है। अब देखो Hunting Coder, बाकी सब चीज़ें मुझे ठीक लग रही है, मुझे कोई दिक्कत नहीं लग रही है इसमें, ठीक है। अब आते हैं अबाउट पेज पे। अबाउट पेज भी ठीक है, एक्सेप्ट द फैक्ट कि शायद इसका फॉन्ट साइज़ मुझे कम करना पड़ेगा, और शायद इसका यहाँ पर जो कंटेनर है, कंटेनर की मैक्स विड्थ मुझे यहाँ पे 45 वी डब्ल्यू ना करके शायद मुझे 90 वी डब्ल्यू या 80 वी डब्ल्यू करनी पड़ेगी, ठीक है। 90 वी डब्ल्यू कर दूंगा मैं उल्टा, 90 वी डब्ल्यू, ठीक है। तो जो अबाउट का कंटेनर है, about dot module dot C S S के अंदर आ, मैं जो कंटेनर यूज़ कर रहा था, मैं ये मीडिया क्वेरी यूज़ करूँगा यहाँ पर। और मीडिया क्वेरी का इस्तेमाल करने के बाद मैं क्या करूँगा कि जो मेरा कंटेनर है मैं नाइन्टी, नाइन्टी वी डब्ल्यू कर दूँगा इसको, ठीक है। बाकी सब कुछ सेम रहेगा। तो मार्जिन्स वगैरह शायद मैं थोड़ा कम करूँ, 40, ठीक है। देखते हैं अभी यहाँ पर कैसे दिख रहा है। अबाउट पेज भी हमारा सॉर्टेड हो गया, ठीक है। ब्लॉग पे आता हूँ, ब्लॉग तो सॉर्टेड दिख ही रहा है यार, कोई दिक्कत ही नहीं है, ब्लॉग एकदम सॉर्टेड है, ठीक है, कोई टेंशन ही नहीं है। मैं स्क्रॉल भी करूँ तो यहाँ पर देखो ये you have seen it all, बिल्कुल बढ़िया, बहुत ही बढ़िया यार, मज़ा ही आ गया। Fail to load static props, ये कैसा मजाक है। अनहैंडल्ड रन टाइम एरर, ये ओके। तो यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि मैंने आ, मैं बताता हूँ आप लोग क्या हो रहा है। जो हमारा यहाँ पर स्लग है वो मैच नहीं कर रहा है इसके अंदर के स्लग से, ठीक है। तो ये ये एक दिक्कत आएगी। तो मैं इसको यहाँ पर एक ऐसा पेज खोलूंगा जिसके अंदर का स्लग मैच करेगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ कि इस डेटा को डिलीट करता हूँ, यानी कि ये जो हमारी जेसन्स है इनको मुझे ठीक बनाना पड़ेगा। तो अगर मैंने यहाँ पर लिखा है how to be a coder dot JSON, how to be a coder dot JSON, तो मुझे वही लिखना पड़ेगा यहाँ पर भी, how to be be a coder, ठीक है, डॉट जेसन ये लिखना पड़ेगा। और ये सारी फाइल्स मैं डिलीट करूँगा, ठीक है, ये डिलीट करूँगा, ये कॉपी वाली सारी फाइल्स मुझे डिलीट करनी पड़ेंगी, तो मैं यहाँ पर आके कर दूँगा, ठीक है। तो ये जितनी कॉपीज़ मैंने बनाई है इनको सबको मैं डिलीट करूँगा, ठीक है, क्योंकि ये मैंने इनफाइनाइट स्क्रॉल को टेस्ट करने के लिए बनाई थी। अभी के लिए सिर्फ तीन फाइल्स यहाँ पर रहने दूँगा, ठीक है। और इनको ज़रा फिक्स कर लेता हूँ। How to learn Flask, how to learn JavaScript, F learn नहीं, how to learn JavaScript save करूँगा, हाउ का डी हटाऊँगा, ठीक है, और नेक्स्ट भी ठीक है। अब ये काम करना चाहिए यार, अब ये काम करना चाहिए। रिलोड करूँगा, how to learn Flask पे क्लिक करूँगा, देखो यहाँ पर ये आ गया है। अब देखो यहाँ पर क्या क्या दिक्कत आ रही है, मैं बताता हूँ। दिक्कत ये आ रही है कि ये जो हमारा यहाँ पर कंटेनर है, ये जो कंटेनर है हमारा ब्लॉग पोस्ट का कंटेनर, इसमें मैंने कुछ पैडिंग दे रखी है, उस पैडिंग को मैं हटाऊंगा, ठीक है। उस पैडिंग को हटाऊंगा नहीं, उस पैडिंग को बहुत कम करूंगा। 22 रैम जो मैंने दे रखी है उसको मैं एक रैम कर दूंगा, ठीक है, उसको एक रैम कर दूंगा। ये फ़ोन में मुझे दिखाना है यार कंटेंट, ठीक है। या 1.5 रैम कर दूंगा, ठीक है, 1.5 रैम भी चलेगा, क्या ढाई रैम चलेगा? ढाई रैम भी चलेगा यार, ठीक है, ढाई रैम कर देते हैं। तो पैडिंग को ज़ीरो ढाई रैम कर दूंगा ब्लॉग पोस्ट के कंटेनर में, ठीक है। तो blog post dot module dot C S S में ढाई रैम करना है मुझे, कंट्रोल डी और इसको पेस्ट करूँगा और यहाँ से लेकर आऊँगा मीडिया क्वेरी का सिंटेक्स, ठीक है, यहाँ से और ये करने के बाद कहाँ गया मीडिया क्वेरी का syntax, control X, control V, control S, reload, home. हम हमारा पेज बढ़िया दिख रहा है, अबाउट पेज तो सॉर्टेड है ही, ब्लॉग पेज भी सॉर्टेड है, contact page sorted kind of है, ठीक करते हैं, अभी करते हैं ठीक, ठीक है। कैसे करेंगे ठीक, वही करेंगे यार, जो कंटेनर है कॉन्टैक्ट का उसकी जो मैक्स विड्थ है वो बढ़ा देंगे थोड़ी सी, ठीक है, बढ़ गई, बढ़ गई, ठीक है, ठीक है ना, eighty six V W lock कर दिया जाए, ठीक है, लॉक कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मीडिया क्वेरी, अच्छा बाय द वे किसी को अगर ये लग रहा है यार मैं ये क्या करे जा रहा हूँ, मीडिया क्वेरीज क्यों लगा रहा हूँ, यार देखो इसको मुझे कंप्लीट तो बनाना ही है, ठीक है, मुझे पता है सी एस एस का ट्यूटोरियल नहीं है, लेकिन इसको कंप्लीट तो यार बनाना मेरा काम है, तो मैं इसको कंप्लीट बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एट्टी एट वी डब्ल्यू कर दूँगा इसको, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये ऐसा दिख रहा है अभी, होम, अबाउट, कॉन्टैक्ट, ठीक है। और अगर मैं इसको रिस्पॉन्सिव बनाऊँ तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है, ये देखो बढ़िया हो गई यार साइट, मस्त दिख रही है, देख रहे हो, एकदम रिस्पॉन्सिव, मक्खन रिस्पॉन्सिव। ये देखो, ये देखो, देख रहे हो क्या मस्त दिख रही है साइट यार। Hunting coder I love you, I love you, सब लोग लिखो Hunting Coder I love you नीचे कमेंट में, ठीक है, मज़ा आ रहा है क्योंकि। और यहाँ पर सब कुछ सही है और हम लोग तैयार हैं अपने इस ब्लॉग को लॉन्च करने के लिए। तो यार कैसा लगा ये ब्लॉग मुझे ज़रूर बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में। अब देखो जाने से पहले थोड़ा सा बेसिक क्लीनअप करके जाऊँगा, ठीक है, थोड़ा सा बेसिक क्लीनअप करके जाऊँगा। और आप लोग यहाँ पर देखोगे कैसे करते हैं बेसिक क्लीनअप। अब दिक्कत पता है क्या है, दिक्कत यह है कि मैंने जगह जगह पर कंसोल लॉग्स लगा रखे हैं, console log, console log, console log, जो कि काफ़ी दिक्कत क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे होम में कोई कंसोल लॉग नहीं है, लेकिन हम क्या करेंगे अभी कंपोनेंट बाय कंपोनेंट आकर सारा क्लीन अप करेंगे। पहले मैं एक काम करता हूँ कि ये देखता हूँ कि सारे जो मेरे सी एस एस मॉड्यूल्स हैं वो ठीक से मैंने स्पेसिंग वगैरह दे रखी है ना, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है यहाँ पर। आप लोग प्रीटियर वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं अभी उसको ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना चाहता। दो स्पेसेस दे रहा हूँ ताकि जो मेरी मीडिया क्वेरी है वो अलग हो जाए, ठीक है। और इसको ऐसे कर देते हैं और बाकी सब तो ठीक है। ग्लोबल सी एस एस यूज़ ही नहीं करी मैंने, वैसे करना चाहिए, ग्लोबल सी एस एस यूज़ करनी चाहिए। जहाँ जहाँ आप लोगों को ये लगता है कि यार ये सारे के सारे मेरे, मेरी पूरी साइट में थ्रू आउट यूज़ हो रही है ये चीज़, उसको ग्लोबल सी एस एस में डाल दो, ठीक है। तो यहाँ पर भी सब कुछ सही है, स्टाइल्स बिल्कुल क्लियर है। इसको सेव कर लेते हैं कॉन्टैक्ट को। सारे module dot C S S और ये जेसन्स मैं यहाँ से हटाऊँगा, ठीक है। और blog dot module dot C S S, module dot C S S, module dot C S S, blog dot J S में आते हैं। अब इंडेक्स डॉट जे एस से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो मैं क्लीन अप कर रहा हूँ, ये ये एक स्टैंडर्ड प्रोसेस है क्लीन अप का, जो फालतू की चीज़ें हैं उनको हटाना है बस यहाँ से, ठीक है। तो जो कमेंट्स हैं और उसी के साथ साथ जो वो चीज़ें हैं जो कि मैंने सिर्फ सिखाने के लिए आप लोगों को बताई थी, वो सब अब यहाँ से हटेगा। और यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग डिटेक्टर भी चलेगा, ठीक है। कंसोल डॉट लॉग जहाँ पर है वहाँ से हटाया जाएगा, ठीक है। कंसोल डॉट लॉग नहीं होना चाहिए हमारी एप्लीकेशन में, ठीक है, नहीं होना चाहिए, अच्छा नहीं लगता है, प्रोफेशनल नहीं लगता है, ठीक है।
अब यहाँ पर अनटिल अनलेस आप लोग खुद से अगर ना डालो कंसोल डॉट लॉग को, ठीक है, तो वो एक अलग कहानी हो जाती है फिर। और भी कंसोल डॉट लॉग है, सक्सेस डेटा, ठीक है, thanks for contacting, सब कुछ सही है। कॉन्टैक्ट के बाद अब एपीआई के अंदर भी करेंगे, अभी पहले यहाँ कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ कुछ नहीं है, console dot log, format document, सब कुछ सही है यार अभी, ठीक है। सेव कर लेता हूँ मैं, मैं, मैं आपके सामने ये सारे क्लीनअप इसलिए कर रहा हूँ, ऐसा ना हो कि आपको कोड चेंज दिखे और आपको कहे कि यार चेंज कैसे हो गया कोड, हमने तो कुछ और लिखा था वीडियो में और अब चेंज हो गया, तो वो नहीं, वो मैं नहीं चाहता, ठीक है। सेव करूँगा इसको भी, गेट ब्लॉग में देखते हैं क्या कोई कंसोल लॉग है, यहाँ से हटाता हूँ इसको मैं, ठीक है। कंसोल लॉग है, नहीं चाहिए लेकिन, ठीक है। Format document, save, format document, console log हटाएंगे, सेव, इसको भी हटाओ, एकदम क्लीन रहना चाहिए कोड यार, ठीक है। और handle any H T T P method, ये क्या लिखा है मैंने, यहाँ से भी हटाओ सब चीज़ें, ठीक है। प्रोसेस ऑफ पोस्ट रिक्वेस्ट, ठीक है। कंसोल लॉग तो नहीं है ना, नहीं कंसोल लॉग नहीं है, ठीक है। अभी देख लेते हैं Hunting Coder चल भी रहा है कि नहीं चल रहा है, कहीं मैंने उल्टी सीधी चीज़ ऐसी डिलीट तो नहीं कर दी जैसे कि ब्लॉग ही चलना बेकार हो गया। अबाउट, ठीक है, ब्लॉग और कॉन्टैक्ट, ठीक है। बाय the way एक चीज़ मैं बताऊँ, हमारा जो होम पेज है, हमारा होम पेज मैं स्टैटिक रख रहा हूँ, मैं यहाँ पर इसमें कुछ भी ऐसा लॉजिक नहीं लगा रहा हूँ जिससे कि, अ, यहाँ पर ये जो तीन ब्लॉग पोस्ट हैं इनको मैं फेच करूँ डायनामिकली। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ये जो तीन ब्लॉग पोस्ट आपको दिखाई पड़ रहे हैं, इन तीनों ब्लॉग पोस्ट में मैं क्या करूँगा, मैं डार्क मोड ऑन कर लेता हूँ। जितने भी तीन ब्लॉग पोस्ट आपको ये दिखाई पड़ रहे हैं इनको मैं हार्ड कोड कर दूंगा। अभी के लिए ये आपको सेम दिख रहे हैं, लेकिन जब मैं डिप्लॉय करूँगा तो मैं इसको हार्ड कोड कर दूंगा, जो भी हमारे ब्लॉग पोस्ट में फाइनली रखूँगा, ठीक है। मे बी मैं कुछ मीनिंगफुल ब्लॉग पोस्ट लिख कर इसमें रखना चाहूँगा, ठीक है। तो देखते हैं क्या होता है, बट अभी के लिए जो ब्लॉग है वो एकदम हमारा बिल्कुल सही से बन चुका है। ज़रा मैं एक बार इसका कॉन्टैक्ट फॉर्म और टेस्ट कर लूँ, और यहाँ पर पासवर्ड लिख दिया है मैंने, देख रहे हो, फ़ोन की जगह पासवर्ड लिख दिया है, विच इज़ अ प्रॉब्लम, ठीक है। सबमिट करता हूँ, थैंक्स फॉर कॉन्टैक्टिंग अस, ठीक है। देखता हूँ कि ये सबमिट हुआ कि नहीं। कॉन्टैक्ट डेटा, ये तो सबमिट हुआ, but we don't want password, we want phone, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, कॉन्टैक्ट डॉट जे एस में इस प्रॉब्लम को भी फिक्स करेंगे, ठीक है। ये एक दिक्कत है यार, बड़ी दिक्कत है, पासवर्ड, फ़ोन, बस ये, ये टेक्स्ट मुझे चेंज करना है। और देखता हूँ कहीं password type is equal to password तो नहीं कर दिया मैंने, टाइप्स मेरे ठीक हैं कि नहीं ये भी देख लेता हूँ एक बार। फ़ोन, ईमेल, टेक्स्ट और टेक्स्ट एरिया, ठीक है, ठीक है, चलेगा। अब देखो मैं क्या करूँगा, अब आप देखो मैं क्या करूँगा। मैं यहाँ पर आऊँगा Hunting Coder के अंदर, सबसे पहले तो मैं ब्लॉग डेटा के अंदर के सारे कंटेंट को, अ, डालूंगा, कहाँ पर बताता हूँ, गिट इग्नोर के अंदर, ठीक है। तो ये जो ब्लॉग डेटा है, ये तीन जो मैंने लिखे हुए हैं इनको मैं उड़ा दूंगा, ठीक है। आपको उड़ा क्यों दिया यार, यार मैं उड़ा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मीनिंगफुल ब्लॉग पोस्ट हमें डालने हैं, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करूँगा कि जो हमारा गिट इग्नोर फाइल है, गिट इग्नोर, इसके अंदर डालूंगा ब्लॉग डेटा, ठीक है। एक तो ब्लॉग डेटा डालूंगा, और ब्लॉग डेटा डालने के बाद क्या करूँगा, कॉन्टैक्ट डेटा भी डालूंगा, ठीक है।
कॉन्टैक्ट डेटा भी डाल दूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये सब मैंने यहाँ पे कॉन्टैक्ट डेटा डाल दिया है, ठीक है। कॉन्टैक्ट डेटा मैंने यहाँ पे ये भी उड़ा देता हूँ सारे के सारे कॉन्टैक्ट्स, ठीक है। और ये उड़ाने के बाद अगर मैं दोबारा से सबमिट करूँ इसको, थैंक्स फॉर कॉन्टैक्टिंग अस, तो यहाँ पर देखो कि कॉन्टैक्ट डेटा ने ऐड नहीं किया इसको, ठीक है। हमारी जो गिटहब है वो यहाँ पर नहीं दिखाएगी अब इस चेंज को, जो वन डॉट जेसन है, ठीक है, वन डॉट जेसन को नहीं दिखाएगी। तो हाँ ठीक है, एप्लीकेशन हमारी बिल्कुल सही सही काम कर रही है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक गिट का कमांड चलाऊँगा, या फिर ये क्या हो रहा है यहाँ पर, ये इस तरह से कंसोल डॉट लॉग की वजह से हो रहा था, मैंने क्लीन अप कर दिया, तो अब ये नहीं होगा, तो मैं यार्न डेव लिख सकता हूँ। अब अगर आप लोगों को गिट नहीं आती है और आप लोग गिट की टेंशन नहीं लेना चाहते हैं तो आप लोग ये चीज़ मत देखना, बट मैं भी यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा git R M minus minus cached और मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट डेटा लिख दूँगा, ठीक है। और ये चीज़ करने के बाद git R M minus R लिखूँगा, माइनस माइनस कैश्ड, और ये जो अब फोल्डर है ये ट्रैक होना बंद हो गया, ठीक है। और सेम चीज़ मैं करूँगा अपने ब्लॉग डेटा के लिए, ठीक है, क्योंकि ये फोल्डर पहले ट्रैक हो रहा था, अब मैं नहीं चाहता कि ये ट्रैक हो, ठीक है, तो अब ये ट्रैक नहीं हो रहा है, ठीक है। और ये गिट इग्नोर के अंदर भी है। इसका मतलब कि अगर अब मैं एक बार और यहाँ पर अगर मैं ये वाली फाइल की बात करूँ, दिखाता हूँ आप लोगों को, वन डॉट जेसन की बात करूँ तो ये डिलीट हो चुकी है, ये ये पुश नहीं की जाएगी, ठीक है। अगर आप लोगों को ये चीज़ समझ में नहीं आती है दैट्स फाइन, क्योंकि ये गिट का ट्यूटोरियल नहीं है, आप लोग सिर्फ नेक्स्ट जे एस एंजॉय करो, बट मैं जस्ट आप लोग को बता रहा था, ठीक है। तो हमने सारे क्लीनअप्स कर लिए हैं, सब कुछ कर लिया है, हमारी ऐप बिल्कुल सही सही काम करती है। अब बस हम लोग क्या करेंगे, इसको डिप्लॉय करेंगे बहुत जल्दी। हमारी ऐप अब रिस्पॉन्सिव भी है और बढ़िया दिखाई पड़ रही है यार। अगर आप लोगों ने अभी तक नेक्स्ट जे एस की Playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.